ये जो आप देख रहे हो, ये फोटोग्राफ्स हैं एक हेलीकॉप्टर क्रैश की, एक हेलीकॉप्टर के बचे खुचे टुकड़ों की, जो खराब मौसम में पहाड़ों में जा टकराई और आग का एक गोला बन गई। इस क्रैश में कई जानें गईं और कई सवाल उठे। नहीं, ये पिक्चर्स general bipin rawat की Mi17 V5 chopper के नहीं है, बल्कि ट्विन इंजन बेल 430 हेलीकॉप्टर के हैं, जो 2009 में सेकेंड सितंबर को आंध्र प्रदेश के नल्लामल्ला जंगल्स में क्रैश हुई थी, जिसमें chief minister Y S Rajasekhar Reddy की जान गई। हेलीकॉप्टर इतने रिमोट जंगल में गायब हुई थी कि इसे ढूँढने में भारत सरकार को 12 से करीबन 16 घंटे लग गए थे। एज अ रिपोर्टर उस समय हमारी टीम सबसे पहले इस क्रैश साइट पर पहुँची थी और वहाँ जो देखा था वो आज तक मैं भूल नहीं पाया हूँ। इस क्रैश के ऊपर और वाईएसआर के डेथ के ऊपर मेरे किताब tales from shining and sinking India में पूरी एक डिटेल्ड चैप्टर है। ये बात मैं यहाँ आज इसलिए उठा रहा हूँ क्योंकि दुख लगता है कि इतने सालों बाद भी बिल्कुल उन्हीं कंडीशंस में एक और हेलीकॉप्टर दुर्घटना होती है और हमारे देश के chief of defence staff general Bipin Rawat, उनकी पत्नी और 11 अफसर की जान जाती है। जाहिर सी बात है कि ऐसे शॉकिंग इंसिडेंट के बाद बहुत सारी कंस्पिरेसी थियरीज हमारे दिमाग में घर कर चुकी हैं, लेकिन हमें यह बात भी याद रखना होगा कि इन कंस्पिरेसी थियरीज का सत्य से, फैक्ट से, लॉजिक से कोई नाता नहीं है। ये तो बस हमारी इमोशंस, हमारी सेंटिमेंट्स के साथ खिलवाड़ करती हैं। The deshbhakt का आज का एपिसोड एक ट्रिब्यूट है जनरल रावत के लिए और हमारे सोल्जर्स के लिए, और एक छोटी सी कोशिश है कि इस दुखद घटना के बाद जो फेक नैरेटिव फैलाया जा रहा है उसे थोड़ा सा रोका जाए। तो क्या ये Mi17 हेलीकॉप्टर सच में सेफ हैं? क्या ये सच नहीं है कि आजकल हेलीकॉप्टर क्रैशेस कुछ ज्यादा ही सुनाई में देती हैं? क्या ये किसी की साजिश हो सकती है? क्या वेदर कंडीशन सच में इतनी खराब थी? और क्या यह सच है कि हेलीकॉप्टर पायलट्स को कभी-कभी खराब कंडीशंस में भी फ्लाई करने को मजबूर किया जाता है? जानते हैं आज के स्पेशल एपिसोड में।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
general bipin rawat का अंतिम संस्कार आज दिल्ली में विद फुल मिलिट्री ऑनर्स किया गया। एक तरफ देश और आर्म्ड फोर्सेस ने एक योद्धा को श्रद्धांजलि दी और दूसरी तरफ एक tri services court of inquiry ने अपना काम शुरू कर दिया है यह पता लगाने के लिए कि आखिर 8 दिसंबर को हुआ क्या था, जिसके वजह से अब हम बोल रहे हैं this is the worst helicopter crash in the history of the country. A 3-star IAF officer Air Marshal Manvendra Singh इस इंक्वायरी को हेड कर रहे हैं। क्रैश हुए Mi17 V5 helicopter का ब्लैक बॉक्स भी मिल गया है और अगर यह ब्लैक बॉक्स बहुत डैमेज नहीं है तो सारी फ्लाइट की डिटेल्स, अंदर पायलट्स ने क्या बातचीत की, सब हमें मिल जाएँगी। एक्सपर्ट्स और आर्मी वेटरन्स यही आशा कर रहे हैं कि इन्वेस्टिगेशंस अब बिना किसी रोक टोक के हो, बिना किसी प्रेशर के हो और सबके सामने जो रिजल्ट्स हैं वो रखी जाए, जिससे अगली बार ऐसी दुर्घटना ना हो।
हेलीकॉप्टर क्रैशेस की खबरें हम अक्सर सुनते हैं। आंध्र प्रदेश चीफ मिनिस्टर की मौत ऐसे ही क्रैश में 2009 में हुई, जैसे मैंने आपको बताया। 2011 में अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर दोरजी खांडू की जान गई एक हेलीकॉप्टर क्रैश में। झारखंड के चीफ मिनिस्टर अर्जुन मुंडा 2012 में बाल बाल बचे एक हेलीकॉप्टर क्रैश में और 2005 में इंडस्ट्रियलिस्ट ओपी जिंदल की मौत भी हेलीकॉप्टर क्रैश में हुई। लेकिन इसके बावजूद आंकड़े हमें यह बताते हैं कि एक हेलीकॉप्टर राइड एक कार की सवारी से बहुत सेफ है। हां, कमर्शियल जेट लाइनर के मुकाबले हेलीकॉप्टर्स अनसेफ हैं, लेकिन इवन सिंगल इंजन, जो सिंगल इंजन प्लेन होते हैं, जो छोटे प्लेन होते हैं, उनसे भी सेफर माना जाता है हेलीकॉप्टर्स को। और आज के डेट में हेलीकॉप्टर्स में बहुत सेफ्टी फीचर्स होते हैं। लेकिन एक जगह है जहां आज एक एडवांस्ड हेलीकॉप्टर भी, एक पावरफुल हेलीकॉप्टर भी मात खा जाता है। वो कौन सा एरिया है, मैं अभी दो मिनट में आपको बताता हूं, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है। लेकिन इससे पहले जनरल रावत की हेलीकॉप्टर के क्रैश के खबर के तुरंत बाद सबने पहला रिएक्शन तो यही दिया कि जरूर कोई पुराना Mi17 हेलीकॉप्टर होगा। मैंने भी ऐसा सोचा, क्योंकि रशिया का Mi17 हम कई सालों से इस्तेमाल करते आए हैं। लेकिन इंडियन एक्सप्रेस में छपे मनामन सिंह के रिपोर्ट ने यह गलतफहमी बहुत जल्द दूर कर दी। Mi 17 V5 Mi 17 का वीआईपी ट्रांसपोर्ट वर्जन है यह हेलीकॉप्टर, और इसे दुनिया में इस रोल के लिए, वीआईपी ट्रांसपोर्ट के लिए लेटेस्ट माना जाता है ग्लोबली। ये हेलीकॉप्टर्स 2008 में ऑर्डर की गई थी, 2018 में रशिया ने इसका पूरा ऑर्डर भी कंप्लीट कर दिया। हमारे देश के वीआईपीज, यहां तक कि प्रधानमंत्री भी इसी हेलीकॉप्टर में सवारी करते हैं जब छोटे डिस्टेंसेस कवर करने हो, कोई एरियल सर्वे करना हो वगैरह वगैरह। तो इसके पुराने होने और अनसेफ होने का सवाल तो उठता नहीं है। हां, कुछ इंसिडेंट्स हुए हैं, लेकिन वो मोर ह्यूमन एरर है और इतने पैमाने पे जान माल का नुकसान नहीं हुआ था। 250 किलोमीटर की रफ्तार, 6 किलोमीटर की ऊंचाई पर उड़ सकता है यह हेलीकॉप्टर। 50 से भी ज्यादा देशों के एयरफोर्सेस इस्तेमाल करते हैं इस हेलीकॉप्टर को, तो प्रूवन ट्रैक रिकॉर्ड भी है। अब आपदा में अवसर ढूंढते हुए news channels बहुत जल्दी और कुछ सोशल मीडिया हैंडल्स ने यह बात फैलानी शुरू कर दी कि क्या यह हो सकता है इंडिया के दुश्मनों का किया कराया, उनका काम। अब प्रमाण तो है नहीं, लेकिन शक तो फ्री में मिलता है। और ऐसे इमोशनली चार्ज समय पर जब इतनी बड़ी दुर्घटना हुई हो तो इस तरीके की साबोटाज की खबर ना लोग बहुत आसानी से मान भी लेते हैं। भाई एक तरफ चाइना, दूसरी तरफ पाकिस्तान, तीसरी तरफ टुकड़े टुकड़े गैंग, चौथी तरफ अर्बन नक्सल। लेकिन ऐसे साबोटाज और मर्डर की बातें करने में हम देश और आर्मी दोनों का अपमान कर रहे हैं।
सोचिए कैसे। सीडीएस के लेवल पर जब कोई काम कर रहा हो तो उसके आसपास उससे मिलने वाले लोग, उनके लिए काम करने वाले लोग, सबका डिटेल्ड रिसर्च होता है, जांच होती है, बैकग्राउंड चेक होता है। अब कुछ लोग अशांति फैलाने के लिए, पॉपुलैरिटी गार्नर करने के लिए क्लेम करेंगे कि ये देश के दुश्मनों ने ये काम किया है। माने देश के दुश्मन आर्मी के टॉप रैंक तक पहुंच चुके हैं, उनका सफाया भी कर सकें। अरे भैया, इतना आसान नहीं है, इंडियन आर्मी है, आपका फैमिली व्हाट्सएप ग्रुप नहीं है कि कोई भी फ्री में अंदर घुस आए। General Rawat defence services staff college या डीएसएससी में एक गेस्ट लेक्चर देने जा रहे थे। वेलिंगटन के हेलीपैड, जहां ये हेलीकॉप्टर को उतरना था, वो 6000 फीट की ऊंचाई पर है और उसके अगल-बगल काफी पहाड़ हैं, घने जंगल हैं। ऐसी जगह लैंड करने के लिए वीएफआर इस्तेमाल किया जाता है, माने विजुअल फ्लाइट रूल्स। आंखों से देखो, ऑब्स्टिकल अवॉइड करो, हेलीकॉप्टर उड़ाओ। ये मुश्किल भी माना जाता है। फॉर एग्जांपल कमर्शियल एयरलाइंस की अगर हम बात करें तो उसमें आईएफआर का इस्तेमाल होता है, यानी इंस्ट्रूमेंट फ्लाइट रूल्स। इसका मतलब होता है इंस्ट्रूमेंट्स के सहारे प्लेन को उड़ाया जा रहा है, मेंटेन किया जा रहा है, लैंड भी कराया जा सकता है। इसमें ट्रेनिंग लगती है, लेकिन इसे बहुत सेफ माना जाता है, जीरो विजिबिलिटी कंडीशंस में भी। लेकिन छोटे हेलीपैड्स में ये आईएफआर नहीं होता, ये टेक्नोलॉजी नहीं होती और मिलिट्री हेलीकॉप्टर्स ज्यादातर वीएफआर पे ही चलती हैं, खासकर कि हिल्स में जहां छोटे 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 लैंडिंग पैड्स होते हैं, वहां आप ये सब ऑटोमेटिक और ये सब टेक्नोलॉजी नहीं लगा सकते हो। टूरिस्ट द्वारा ली गई एक क्रिटिकल वीडियो से यह बात सामने आती है कि जनरल रावत का जो हेलीकॉप्टर था वो लो फ्लाई कर रहा था, यह बात तो साबित है। और उसके बाद हम देखते हैं कि यह हेलीकॉप्टर फॉग में गायब हो जाता है फिर से, दुर्घटना से ठीक कुछ सेकंड्स पहले। तो यह बात भी साफ हो जाती है कि हेलीकॉप्टर में कोई हवाई विस्फोट नहीं हुआ था और शायद रोटर्स पहले पेड़ों से टकराए और फिर हेलीकॉप्टर में आग लगी। फुटेज में जो दिखा उसे एविएशन के भाषा में कहा जाता है इंस्ट्रूमेंट मीटियोरोलॉजिकल कंडीशन या आईएमसी। आईएमसी वो चीज होती है जिसे हर पायलट अवॉइड करना चाहेगा। आईएमसी का मतलब होता है एक सडन चेंज इन वेदर जो पायलट्स को फोर्स करे कि वो इंस्ट्रूमेंट्स पर ही रिलाय होकर, इंस्ट्रूमेंट पर ही डिपेंड होकर फ्लाई करे, ना कि विजुअल रेफरेंस पे। अब वहां हिल्स में छोटे लैंडिंग पैड में इंस्ट्रूमेंट्स तो है ही नहीं है और बाहर कंडीशंस ऐसे खराब हो गए हैं कि आप विजुअल फ्लाइट रूल्स बने वीआरएफ से फ्लाई नहीं कर सकते हो। टेक्निकल भाषा में इसे कहते हैं कंटिन्यूड वीआरएफ इनटू आईएमसी और इनएडवर्टेंट आईएमसी। दुनिया भर में जो भी हेलीकॉप्टर क्रैशेस होती हैं आज के डेट में ना, इतनी टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट के बाद, वो क्रैशेस का लीडिंग कॉज यही है कि बेसिकली वेदर कंडीशंस इतने चेंज हो गए, लेकिन आप हेलीकॉप्टर को तब भी फॉरवर्ड ब्लाइंड फ्लाई कर रहे हो।
अब ट्राई फोर्स अपनी जांच करेगी, अपने रिजल्ट्स निकालेगी, लेकिन वेटरन्स का यह मानना है कि कुन्नूर में विजिबिलिटी अच्छी तो रहती है मोस्ट ऑफ द टाइम, लेकिन विंटर्स में अचानक low drifting clouds, fog, mist पहाड़ों में सडनली आ जाती है विदाउट वार्निंग, मिनटों में। तो ये सी एंड अवॉइड माने जो वीएफआर से जो हेलीकॉप्टर उड़ रही है उसके लिए एक बहुत बड़ा खतरा हो जाती है, क्योंकि आप तो उड़े थे क्लियर स्काई देखकर, लेकिन सडनली आपके सामने ये फॉग, ये मिस्ट, ये क्लाउड आ जाते हैं। उसके ऊपर हिली टेरेन, 6000 फीट की ऊंचाई है, हेलीकॉप्टर की परफॉर्मेंस भी कम हो जाती है, वो उतनी फास्ट, वो उतनी एजाइल नहीं रह जाती है, तो रूम फॉर एरर बहुत कम रह जाता है। जनरल रावत के हेलीकॉप्टर के पायलट थे विंग कमांडर पृथ्वी सिंह चौहान, जो खुद commanding officer of the 109 helicopter unit है। तो फ्लाइट की कमान काफी अच्छे हाथों में थी, काफी एक्सपीरियंस्ड हाथों में थी। लेकिन किसी भी वेटरन से पूछो तो वो आपको बताएगा कि कुन्नूर का फ्लाइट पाथ ऐसे में ही on a normal day risky है, क्योंकि विजुअल कॉन्टैक्ट रखना है हेलीकॉप्टर को लैंड कराने के लिए तो अंडर द क्लाउड्स उड़ो, लेकिन तब क्या करोगे जब क्लाउड, फॉग, मिस्ट जमीन छू रही है, तो हेलीकॉप्टर की जो ऑपरेटिंग एरिया है वो एकदम ना के बराबर हो जाती है। साथ ही मी 17 एक बहुत पावरफुल हेलीकॉप्टर है, इसका मतलब है उसका डाउनवॉश माने इंजन का जो एयर डाउनवर्ड थ्रो है ये बहुत ज्यादा है, ये पेड़ों को दबाती है, घुमाती है, इससे एक विजुअल इल्यूजन क्रिएट होता है और इस कंडीशन में एक्सपीरियंस पायलट्स भी चकमा खा सकते हैं। ऐसे कंडीशन में डाइवर्जन, वापस जाना बेस्ट ऑप्शन होता है। हेलीकॉप्टर पायलट्स में कहावत है, don't fight the weather. Twitter पे वेटरन पायलट राजेंद्र बहादुरी लिखते हैं कि अक्सर ऐसा होता है कि पायलट्स पर प्रेशर बनाया जाता है कि वो फ्लाई करें बैड वेदर में भी। अरे सीधा सीधा ही तो उड़ाना है। और उन्होंने भी कैसे यह बताया कि सीनियर अफसरों को ट्रांसपोर्ट करते समय आधे रास्ते से वो वापस आ गए, क्योंकि हाई एल्टीट्यूड, अनइवन टेरेन और बैड वेदर में एक्सपीरियंस्ड पायलट्स को भी पंगा नहीं लेना चाहिए, even with the best of helicopters. Pilots के पास हमेशा यह हक होना चाहिए कि वो चॉपर वापस ले जाएं, no ifs no buts. YSR Reddy के क्रैश में भी यह कहा जाता है कि पायलट को फोर्स किया गया था बैड वेदर में फ्लाई करने के लिए। उस इन्वेस्टिगेशन को तो बंद कर दिया पायलट एरर बोल के। आशा यह है कि इस बार इन्वेस्टिगेशन और पक्की हो और कुछ नए ऐसे रूल्स बनाए जाएं for not flying in bad weather in hilly areas. For all the fallen soldiers and their grieving families, Deshbhakt और हमारी पूरी टीम आपके लिए प्रे कर रही है। Wishing you all the strength in this moment of loss. जय हिंद।